हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने HDS TUTORIAL पर स्वागत है। तो फाइनली Jac बोर्ड ने अपना ऑफिशियल पाठ्यक्रम यानी कि ऑफिशियल सिलेबस जारी कर दिया है सत्र 2022-23 के लिए। तो इस वीडियो में हम लोग class 9 का Jac बोर्ड का ऑफिशियल जो सिलेबस है वो देखेंगे 2022-23 का। तो वीडियो के साथ बने रहिएगा। आपका पूरा का पूरा सिलेबस दो टर्म में बांटा गया है, मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिया था दो टर्म आप लोगों का एग्जाम होगा। तो चलिए हम लोग इस वीडियो में फर्स्ट टर्म का सिलेबस देख लेते हैं और जब सेकेंड टर्म आएगा तो आप सेकेंड टर्म का देख लीजिएगा। वैसे नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा पीडीएफ डाउनलोड करने का, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं पूरा पीडीएफ। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर इधर फर्स्ट टर्म का है और इधर सेकेंड टर्म का है। फर्स्ट टर्म का चलिए मैं आपको सब्जेक्ट वाइज चैप्टर बता देता हूँ कौन कौन सा चैप्टर आने वाला है फर्स्ट टर्म में। आप इधर सेकेंड टर्म का भी देख सकते हैं पीडीएफ डाउनलोड करके। तो देखिए subject Hindi, class 9 subject Hindi first term syllabus. यहाँ पर देखिए आप लोगों को सबसे पहले दो बुक आप लोगों के पास होगा, क्षितिज होगा और दूसरा कृतिका होगा। ठीक है, कृतिका नीचे यहाँ पर मिल जाएगा कृतिका। तो पहले हम लोग क्षितिज का देख लेते हैं। तो देखिए काव्य खंड से आप लोगों को पढ़ना है साखियाँ और शब्द वाक पढ़ना है, सवैये पढ़ना है, उसके बाद कैदी और कोकिला पढ़ना है। उसके बाद देखिए गद्य खंड में आप लोगों को पढ़ना है दो बैलों की कथा, फिर लहासा की ओर, फिर उपभोक्तावाद की संस्कृति, सांवले सपनों की याद पढ़ना है। फिर वहीं पर देखिए कृतिका में आप लोगों को पढ़ना है इस जल प्रलय में मेरे संग की औरतें, और व्याकरण में आप लोगों को पढ़ना है शब्द निर्माण, उपसर्ग प्रत्यय, फिर देखिए लिंग एवं वचन का विशेषण पर प्रभाव, उसके बाद लिंग का विशेषण पर प्रभाव। उसके बाद देखिए पत्र लेखन में औपचारिक और अनौपचारिक पत्र आप लोगों को पढ़ना है। उसके बाद निबंध लेखन में अभी फर्स्ट टर्म में कुछ नहीं पढ़ना है। फिर देखिए अपठित बोध, यहाँ पर आप लोगों को गद्यांश और पद्यांश पढ़ना है। ये आपका हिंदी का सिलेबस है फर्स्ट टर्म का। तो चलिए अब हम लोग अगला सब्जेक्ट देखते हैं। अगला सब्जेक्ट यहाँ पर हिंदी बी, हिंदी बी वाले आप देख सकते हैं। यहाँ पर गद्य खंड आप लोगों को यशपाल पढ़ना है, बछेंद्री पाल पढ़ना है, फिर शरद जोशी पढ़ना है, फिर काव्य खंड में रैदास पढ़ना है, रहीम पढ़ना है, फिर आप लोगों को पढ़ना है नरीज अकबराबादी, फिर सियाराम शरण गुप्त पढ़ना है, फिर संचयन में आप लोगों को देखिए गिल्लू स्मृति और कुल्लू कुम्हार की उनाकोठी पढ़ना है। वहीं पर व्याकरण में देखिए वर्ण विच्छेद, वर्तनी और र के विभिन्न रूप, बिंदु, अर्धचंद्राकार, फिर नुक्ता, विलोम शब्द पढ़ना है, उपसर्ग प्रत्यय पढ़ना है आप लोगों को, अनेकार्थी एवं पर्यायवाची शब्द पढ़ना है, रचना, अपठित गद्यांश एवं पद्यांश पढ़ना है। अब हम लोग देखते हैं अगला, यहाँ पर संस्कृत में देखिए क्या क्या पढ़ना है। संस्कृत में आप लोगों को प्रथम पाठ पढ़ना है, द्वितीय पाठ पढ़ना है, तृतीय पाठ पढ़ना है, फिर चतुर्थ पाठ पढ़ना है, पंचम पाठ पढ़ना है, षष्ठ पाठ पढ़ना है। फिर देखिए व्याकरण में आप लोगों को पढ़ना है वर्णानाम उच्चारण स्थानानि, फिर संधि प्रकरणम, स्वर संधि, दीर्घ गुण वृद्धि यन, फिर व्यंजन संधि पढ़ना है आप लोगों को, शब्द रूपानाम पढ़ना है। उसके बाद यहाँ पर काफ़ी सारा व्याकरण दिया हुआ है, आप इसे देख लीजिएगा एक बार। संख्यावाचक शब्द भी पढ़ना है आप लोगों को। धातु रूपानाम प्रयोग, लट लोट लिट लंग विधिलिंग लकारेषु, परस्मैपदीनः भू पठ हस नम गम अश हन क्रुद्ध नश, ये सब है, आप एक बार देख लीजिएगा संस्कृत में। हम लोग अगला सब्जेक्ट देखते हैं, ये सभी संस्कृत का ही है। मैथ में देखिए आप लोगों को नंबर सिस्टम पढ़ना है, यानी कि प्रश्नावली एक दशमलव एक में जितना भी है, अध्याय एक, ठीक है, अध्याय एक, अध्याय दो, अध्याय तीन, अध्याय चार, अध्याय पाँच, अध्याय छः और अध्याय सात तक पढ़ना है आप लोगों को फर्स्ट टर्म में। फिर देखिए अगला फिजिक्स में आप लोगों को गति पढ़ना है, बल तथा गति के नियम पढ़ना है, गुरुत्वाकर्षण पढ़ना है। फिर देखिए केमिस्ट्री में आप लोगों को हमारे आसपास के पदार्थ पढ़ना है और फिर क्या हमारे आसपास के पदार्थ शुद्ध हैं ये पढ़ना है आप लोगों को केमिस्ट्री में। फिर देखिए बायोलॉजी में आप लोगों को दो चैप्टर पढ़ना है, जीवन की मौलिक इकाई और दूसरा उत्तक पढ़ना है। फिर देखिए नेक्स्ट हिस्ट्री में आप लोगों को पढ़ना है फ्रांसीसी क्रांति और दूसरा पढ़ना है यूरोप में समाजवाद और रूसी क्रांति। फिर देखिए अगला है लोकतंत्र क्या है, आपका सिविक्स में पढ़ना है लोकतंत्र क्या है, लोकतंत्र क्यों। फिर दूसरा है संविधान निर्माण। फिर ज्योग्राफी में आप लोगों को तीन चैप्टर पढ़ना है, पहला है भारत आकार और स्थिति, दूसरा है भारत का भौतिक स्वरूप, तीसरा है अपवाह। फिर देखिए अगला इकोनॉमिक में आप लोगों को पढ़ना है पालमपुर गांव की कहानी और संसाधन के रूप में लोग, दो चैप्टर पढ़ना है इकोनॉमिक में। वहीं पर देखिए कॉमर्स, यहाँ पर कॉमर्स में आप लोगों को पढ़ना है। काफ़ी लोग कहते हैं क्लास नाइन में कॉमर्स नहीं है, बट सिलेबस है और एग्जाम भी होता है क्लास नाइन में कॉमर्स का। देखिए अंतिम खाता पढ़ना है आप लोगों को, उसके बाद विनिमय बिल पढ़ना है, अशुद्धियाँ एवं उनका संशोधन पढ़ना है। फिर देखिए कॉमर्स, ये कॉमर्स ए सी टी था और यहाँ पर कॉमर्स बी एस टी में कार्यालय दिनचर्या पढ़ना है, फिर व्यवहारिक पत्र व्यवहार पढ़ना है। अब देखिए इंग्लिश सब्जेक्ट में आप लोगों को पढ़ना है द फन दे हैड, फिर सेकेंड चैप्टर पढ़ना है द रोड नॉट टेकन, फिर देखिए तीसरा द लॉस्ट चाइल्ड पढ़ना है, फिर देखिए चौथा द साउंड ऑफ म्यूजिक, दोनों पार्ट पढ़ना है, एवलिन ग्लेनी एंड बिस्मिल्लाह खान दोनों पढ़ना है आप लोगों को। फिर विंड पढ़ना है, द एडवेंचर ऑफ टोटो पढ़ना है, द लिटिल गर्ल पढ़ना है, रेन ऑन द रूफ पढ़ना है। फिर देखिए ईश्वरन द स्टोरी टेलर पढ़ना है आप लोगों को। फिर देखिए नेक्स्ट टेंथ चैप्टर भी पढ़ना है, अ ट्रूली ब्यूटीफुल माइंड पढ़ना है। फिर देखिए eleven number the Lake Isle of Innisfree पढ़ना है। फिर देखिए twelve in the kingdom of fools पढ़ना है। फिर थर्टीन देखिए the snake and the mirror पढ़ना है। Fourteen number a legend of the Northland पढ़ना है। फिर फिफ्टीन देखिए द हैप्पी प्रिंस पढ़ना है। फिर सिक्सटीन माई चाइल्डहुड, फिर seventeen no man are foreign, फिर एटीन में weathering the storm in Ersama पढ़ना है। फिर देखिए नाइनटीन पैकिंग पढ़ना है। फिर ट्वेंटी नंबर में देखिए सीन पैसेज प्रोज पोएम से रहेगा। फिर ट्वेंटी वन अनसीन पैसेज रहेगा, डिस्कर्सिव टाइप रहेगा। उसके बाद एक सीन पैसेज रहेगा फैक्चुअल टाइप। उसके बाद देखिए यहाँ पर ट्वेंटी थ्री नंबर में लेटर राइटिंग रहेगा, फॉर्मल और इनफॉर्मल रहेगा, दोनों लेटर राइटिंग रहेगा, ठीक है। फिर देखिए नेक्स्ट ट्वेंटी फाइव नंबर में पैराग्राफ राइटिंग, फिर ट्वेंटी सिक्स नंबर में टेंस और ट्वेंटी सेवन नंबर में यहाँ पर टाइम एंड टेंस, लगभग twenty six twenty seven approx same ही है इस तरीके से। उसके बाद देखिए नेक्स्ट ट्वेंटी एट में मॉडल्स पढ़ना है, ट्वेंटी नाइन में डिटरमाइनर्स पढ़ना है। फिर देखिए थर्टी नंबर में एक्टिव एंड पैसिव वॉइस पढ़ना है। थर्टी वन में revision of term one syllabus. तो इस तरीके से रिवाइज भी करना है आप लोगों को। अब हम लोग देखते हैं अगला यहाँ पर उर्दू का है। एक्चुअली मुझे उर्दू पढ़ना नहीं आता है, इसलिए आप जिनका भी उर्दू है सब्जेक्ट पीडीएफ डाउनलोड करके उर्दू सब्जेक्ट आप देख सकते हैं। तो यही था आज का वीडियो। यहाँ पर मैं क्लास नाइन का Jac बोर्ड का ऑफिशियल जो सिलेबस है दो हज़ार बाईस तेईस सेशन का, दो हज़ार बाईस तेईस सेशन का जो भी सिलेबस है वो मैं आप लोगों को बताया। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। और अभी तक आप मेरे चैनल को HDS TUTORIAL को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल पर जरूर क्लिक कर दीजिए, ताकि इस तरीके का वीडियो जब भी मैं अपलोड करूं आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। Thank you for watching my video, have a good day.